Welcome to my YouTube channel online Mast classes. आप सब देख रहे हैं ऑनलाइन मस्त क्लासेज चैनल। आज के इस लेटेस्ट वीडियोज़ में हम आप सबको economics economics set D objective answer key बता रहा हूँ, जो कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर है की है। आप लोग मिला लीजिए। प्यारे स्टूडेंट्स, आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन भी क्लिक कर लेंगे। सब लोग आप लोग अंत तक वीडियो को देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। सेट डी है, सभी सेट का इसी तरह से आप मिला लेंगे। निम्नलिखित में कौन वस्तु कर नहीं है, तो इसमें देखिए उत्पाद शुल्क हो जाएगा, है ना, कौन वस्तु कर नहीं है, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। इसमें देखिए उत्पाद शुल्क नहीं होगा, आयकर, ठीक है ना। तो बचत और आय के बीच उपभोग फलन। देखिए तीन नंबर है, कॉफी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग बढ़ती है, ये होगा। अच्छों से केंद्रों से निकलने वाली पूर्ति शून्य के बराबर, चार में डी होगा। स्थिर मूल्य में आकलित, इसमें आपका पाँच का ना वास्तविक जीडीपी बी हो जाएगा। भारत में बैंकिंग क्षेत्र सुधार किस वर्ष आरंभ हुआ, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में, छः का सी बिल्कुल सही है। बजट की अवधि क्या होती है, वार्षिक, सात में हो जाएगा। भुगतान शुल्क इसमें आपका डी मार लीजिए, आठ में डी बिल्कुल सही जवाब है। एक खुली अर्थव्यवस्था में सामूहिक मांग की संगठक, तो इसमें डी मार लीजिए, बिल्कुल सही है। महामंदी किस वर्ष आई, तो आपको उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक मंदी आपने पढ़ा होगा, दस का बी बिल्कुल सही है। किसके अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है, तो होटल विदर्स, आपका ग्यारह का ए बिल्कुल सही है। बारह निम्नलिखित कौन मुद्रा का कार्य नहीं है, तो इसमें बिल्कुल सही है मूल्य संचय, ये बिल्कुल सही जवाब आपका हो जाएगा। बारह में सी। तेरह है मुद्रा के स्थैतिक एवं ज्ञात्मक कार्यों का, तो पॉल एंजिलस, तेरह में बी होगा। चौदह दीर्घकालीन उत्पाद फलन का संबंधित उत्पाद उत्पत्ति वृद्धि नियम हो जाएगा, चौदह का बी। उत्पाद का सक्रिय साधन क्या है, तो श्रम, बिल्कुल पंद्रह का बी होगा। सोलह है साख गुणक होता है तो वन बटा सी आर आर, सोलह का ए बिल्कुल सही है। सत्रह कौन है ना स्थिर लागत नहीं है, तो कच्चे माल की लागत, ठीक है, ये बढ़ता है। आगे है जब औसत लागत घट रही है तो सीमांत लागत औसत लागत की तुलना में क्या होगा, तो M C less than A C, ठीक है, अठारह में सी होगा। उन्नीस भारतीय रिजर्व बैंक केंद्रीय बैंक उन्नीस में होगा। अब मुद्रा पूर्ति का नियमन कौन करता है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बीस का बी सही है। इक्कीस है कौन अप्रत्यक्ष कर है, तो देखिए अप्रत्यक्ष कर बिक्री कर हो जाएगा। कौन प्राथमिक घाटे का सही माप है, तो इसमें आपका ए बिल्कुल सही है, राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा। तरलता पास में ब्याज दर का न्यूनतम होता है, तेईस में बी बिल्कुल सही है। उदासीनता वक्र की ढाल जो होती है ऋणात्मक होती है, बी हो जाएगा। और निम्नलिखित किस बाजार में मूल्य कम और उत्पादन अधिक होता है, तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में पच्चीस में हो जाएगा। सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम के प्रतिपादक तो गोसेन हो जाएगा, छब्बीस में। और सत्ताईस है सम सीमांत उपयोगिता नियम को कहा जाता है, तो प्रतिस्थापन का नियम सत्ताईस का सी है। उत्पादन विधि के घरेलू उत्पाद की गणना तो वर्धित मूल्य को ट्वेंटी एट में बी बिल्कुल सही है। Economic consequence of the peace, इसके पुस्तक जो है ना किन्स थे लेखक, उनतीस में ये बिल्कुल सही है।
तीस में जो देख रहे हैं ना उपभोग परिवर्तित, ये जीरो पॉइंट टू ही होगा। तीस का भी बिल्कुल सही है। सब लोग आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, हम आप लोग के लिए इतना मेहनत करते हैं, प्लीज़ आप लोग लाइक शेयर जरूर करेंगे। सब लोग लाइक शेयर कर दीजिए और शेयर कीजिए। सट्टा का उद्देश्य तो इसमें आपका हो जाएगा मूल्य स्तर, ठीक है। गुणक में ये जो सी है ना, सी का मतलब है कंजुप्शन यानी उपभोग, बत्तीस का ए हो जाएगा। तैंतीस जो है किसने एकाधिकार परिवर्तन का धारण किया है, तो चैम्बरलिन। चौ तैंतीस में बी होगा। भुगतान संतुलन के असंतुलन कौन आर्थिक करता है, तो देखिए इसमें ना आप लोग इसका जवाब देखिए, हम गलत नहीं बताएंगे, अगर याद नहीं है तो इसलिए इसको हम कमेंट में आप लोग बता दीजिएगा क्या होगा। चौंतीस का दृश्य मुद्रा करना किसमें शामिल है, दृश्य दिखने वाला तो मशीन हो जाएगा। पैंतीस का सी है ना, वस्तु किसी देश को भुगतान संतुलन में चालू खाते क्रेडिट करता है तो विदेशी है ना प्रत्यक्ष निवेश, छत्तीस का डी होगा। सैंतीस देखिए निम्नलिखित कौन सा कथन गलत, इसमें भी आप लोगों ने जवाब कमेंट में बताएंगे, ठीक है। अड़तीस है रोजगार गुणक सिद्धांत के जनक तो कीन्स थे, अड़तीस में होगा। उत्पत्ति ह्रास नियम है ना लागू होने का मुख्य कारण कौन सा है, तो सी हो जाएगा, साधनों की भिन्नता साधनों का पूर्ण। उनचालीस का सी सही है। चालीस है किसी वस्तु मान्यता, इसमें देखिए चालीस में आपका सी होगा उपयोगिता। इकतालीस है किस बाजार में ए आर बराबर एम आर होता है, तो पूर्ण प्रतियोगिता में, इकतालीस का सी सही है। इसमें कौन सही है, तो इसमें देखिए आप लोग कमेंट में बताएंगे, कमेंट में फोर्टी टू का बताएंगे। तैंतालीस देखिए नरसिम्हन समिति तो बैंकिंग सुधार से संबंधित है। बैंकिंग लोकपाल योजना की घोषणा कब हुई थी, तो देखिए इसमें दो हज़ार छह होता है, लेकिन ऑप्शन तो दिया नहीं, तो इसको कर लीजिए चौवालीस में डी। आगे पैदा प्रत्यक्ष बाजार दशा एक फर्म संतुलन के लिए कौन सी शर्त पूरी होनी चाहिए, तो इसमें आपका एम आर बराबर एम सी होना चाहिए, ठीक है। आपका बी होगा फोर्टी फाइव में। फोर्टी सिक्स है general theory of employment interest and money, ये जो है जे एम कीन्स हो जाएगा। फोर्टी सिक्स में बी होगा। कौन सा कथन सत्य है, तो M P C M P S equal to one. Forty seven में जो है ना सी सही है। और फोर्टी एट देखिए अन्य बातें समान रहे तो वस्तु की कीमत तथा पूर्ति की मात्रा धनात्मक संबंध क्या व्यक्त करता है, तो पूर्ति का नियम, ठीक है। आगे देखिए सीमांत उपभोग परिवृत्ति कौन सा है, तो इसमें देखिए डेल सी बटा डेल वाई, उनचास का भी बिल्कुल सही है, ठीक है। अब पचास नंबर देखिए, पचास आपका सही क्वेश्चन सही, इसका आपको कमेंट में बताना है। इक्यावन देखिए निम्नलिखित में कौन सी स्टॉक है, तो संपत्ति डी हो जाएगा। कौन सी समष्टि अर्थव्यवस्था के अध्ययन का विषय है, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। बावन का डी। तिरपन किसने कहा अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है, तो ये एडम स्मिथ का है। तिरपन का सी बिल्कुल सही है। सब लोग वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलेंगे। चौवन निम्नलिखित में कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है, श्रम, ठीक है। चार क्षेत्रीय इसमें क्या होगा, तो इसमें आपका पचपन में सी हो जाएगा, ठीक है, सी बिल्कुल सही है पचपन का। तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत तो संचार सेवा जिसको कहते हैं, और सीमांत अवसर तो इसमें डेल वाई बटा डेल एक्स।
संतावन का बी होगा। उस वक्र का नाम बताए जो आर्थिक समस्या को दर्शाता है, तो अंठावन में डी हो जाएगा। उनसठ, उनसठ का आप लोग को कमेंट में बताना है, ठीक है। साठ नंबर प्रश्न जो इसमें कुल घरेलू उत्पाद होगा, साठ का सी होगा। इकसठ E S zero equal to का अर्थ है तो पूर्ण लोचदार है, ठीक है। इकसठ में ए सही हो जाएगा, <coughs> इकसठ का ए सही है। बासठ में का जवाब आप लोग को कमेंट में बताना होगा और तिरसठ में भी, ठीक है। तिरसठ का डी हो जाएगा, ए और बी दोनों, ठीक है। चौंसठ नंबर जो है समरूप उत्पाद, इसमें ए होगा केवल पूर्ण प्रतियोगिता की, चौंसठ का ए सही है। और पैंसठ नंबर देखते हैं, पैंसठ आपका कह रहा है किस बाजार में फर्म का मांग वक्र लोचदार, तो इसमें पूर्ण प्रतियोगिता हो जाएगा, पैंसठ का ए। छाछठ में देखिए इसका कमेंट में आप लोग जवाब बताइएगा। और सड़सठ में किसने कीमत यहाँ पर किया समय तत्व का विचार पर, तो मार्शल का है ये, सड़सठ का सी। अड़सठ देखिए, अड़सठ में पूर्ण प्रतियोगिता किसी वस्तु, तो इसमें मांग एवं पूर्ति द्वारा, अड़सठ का डी होगा। भारत एक रुपया का नोट, तो भारत एक सरकार का वित्त मंत्रालय, उनहत्तर का सी। सत्तर है कौन राजस्व प्राप्ति, तो विदेशी अनुदान जो है राजस्व प्राप्ति नहीं है, बी हो जाएगा। इकहत्तर में आपका जो होगा ना स्थापन्य वस्तु, इकहत्तर का बी होगा। मांग वक्र ढाल समानता होती है तो बाएं से दाएं नीचे की ओर बी हो जाएगा। तिहत्तर है मांग संकुचन दाब, तो कीमत बढ़ती है और मांग घटती है, तिहत्तर का ए होगा। चौहत्तर है राष्ट्रीय आय, तो ये नई अंतिम वस्तु की सेवाएं, चौहत्तर में बिल्कुल सही है। जीएनपी वाला जो है इसमें आपका पचहत्तर में बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मूल्य वृद्धि से गिफिन वस्तुओं की मांग घट जाती है, मूल्य वृद्धि होता है तो कोई भी वस्तु की मांग जो है घट जाती है, छिहत्तर का बी। सतहत्तर में आयताकार अतिपरिवर्तित, इसमें पूर्ण लोचदार मांग, सतहत्तर का बी हो जाएगा। आवश्यक वस्तु की मांग लोच होती है तो इसमें शून्य हो जाएगा अठहत्तर में। और उनासी में जो है मांग की लोच चार प्रकार की होती है, उनासी का सी होगा। अस्सी का जवाब आप लोग कमेंट में बताएंगे, ठीक है। इक्यासी देखिए, इक्यासी जब कुल उपयोगिता इसमें शून्य हो जाएगी, इक्यासी में सी। और बयासी जो है सबसे पहले माइक्रो, ये रेगनर फ्रिस का है ना, बयासी का डी होगा। किस अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र थे, इसमें पूंजीवादी हो जाएगा, तिरासी का बी होगा। और चौरासी में देखिए आप लोग ना मार्शल लगा लीजिए, सही जवाब है। पचासी एक समाज व्यवस्था का मूल उद्देश्य तो अधिकतम लोक कल्याण होता है, पचासी का डी। निवेशक गुणक क्या होता है, तो इसमें आप दो लगा लीजिएगा, छियासी का सी। निम्नलिखित में कौन समाजवादी अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं, तो सामाजिक स्वामित्व, सतासी का ए। और अट्ठासी में देखिए इसमें भी करेक्ट ऑप्शन नहीं दिया, इसमें उन्नीस सौ तिरानवे हमने लिखा था होना चाहिए आपको हंड्रेड परसेंट मिला के, ठीक है। नवासी में देखिए अर्थव्यवस्था संबंध दूसरे देश से हो तो उसे खुली अर्थव्यवस्था कहते हैं, नवासी का ही हो जाएगा। नब्बे में देखिए ये जो संकुचित मुद्रा एम वन हो जाएगा, नब्बे का है। और इक्यानवे जो है ना, इक्यानवे में इसको कमेंट में आप लोग बताइएगा, ठीक है। साम्य वह स्थिति है जिसमें गति शुद्ध प्रवृत्ति ना हो, यह कथन किसका है, तो ये देखिए स्टिगलर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए व्यवस्था की जोखिम सहने के बदले उद्यमी क्या प्राप्त करता है, तो लाभ प्राप्त करता है।
चौरानवे है, किसने राष्ट्रीय आय का लेखांकन का पहला प्रयास किया? तो ग्रेगरी किंग हो जाएगा, ठीक है, चौरानवे में डी होगा। पंचानवे का अधिकार की मांग का वक्र कैसा? तो बेलोचदार पंचानवे में हो जाएगा। और छियानवे में ना आर्थिक वृद्धि, इसमें आपका ए हो जाएगा एडम स्मिथ। संतानवे पूंजीगत खाता, तो इसमें पूंजीगत से ही हो जाएगा संतानवे का ए। अब चलिए आगे देखिए, अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, कुल आय और कुल उपभोग के अनुपात ये सीमांत उपभोग प्रवृत्ति होता है, ठीक है, अंठानवे में डी होगा। किसने सबसे पहले स्फीतिक, तो इसमें रॉबर्टसन हो जाएगा, निन्यानवे का है। और सौ है भुगतान संतुलन का घाटा किसके द्वारा, तो इनमें सभी हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, इस वीडियो को ज़रूर आप लोग लाइक करेंगे, दोस्तों में शेयर कर देंगे, और इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन होता है उसे भी क्लिक कर लेंगे। थैंक्स, जय हिंद, जय भारत।